ठंडी का समय शुरू हो गया है, ऐसे में मशरूम की सब्ज़ी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन एक बार इस तरीके से बनाकर देखिएगा फ्रेंड, ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। हम घर के ही मसाले से बनाएँगे, लेकिन इसका टेस्ट बिल्कुल अलग होगा। और आज जो हम सब्ज़ी बनाने वाले हैं मशरूम मटर पनीर की, तो चलिए फटाफट से इस मज़ेदार सी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को हिट कर उसे ऑल पे क्लिक कर दें, जिससे कि हमारे आने वाले नए वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है पूजा और आप देख रहे हैं किचन भंडार यूट्यूब चैनल। मशरूम मटर पनीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 400 ग्राम पनीर लिया है, तो इसे पहले हम क्यूब में कट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे इस तरह से इसे कट कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे हमने पनीर को भी कट कर लिया है और साथ ही मैंने यहाँ पे एक डब्बा मशरूम लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने डब्बे वाला मशरूम लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे फ्रेश मशरूम भी ले सकते हैं। अभी ठंडी के समय में वो इजीली मार्केट में मिल जाता है, बट मैं यहाँ पे डब्बे वाले का बना के आपको बता रही हूँ। सेम प्रोसेस से ही बनता है। तो पहले हम क्या करेंगे कि इसे कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे छोटे-छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास छोटे वाले मशरूम है, तो इसलिए मैं इसे दो ही टुकड़ों में कट कर रही हूँ। तो यहाँ पे हमने सारे मशरूम को कट कर लिया है। तो पहले इसे हम बॉयल्ड करेंगे, तो इसे हम सॉसपैन में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब हम इसमें पानी ले लेंगे। पानी हमें इसमें इतना डालना है जिससे कि मशरूम अच्छे से पानी में डूब जाए। तो इसे हम बॉयल्ड करने के लिए रख देते हैं। यहाँ पर मैंने एक कप फ्रोजन मटर लिया है। आप यहाँ पे फ्रेश मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पे फ्रोजन मटर ही लिया है। और यहाँ पे मसाला बनाने के लिए मैंने तीन टमाटर लिए हैं, एकदम लाल वाले, जिसे मैंने मोटे-मोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और साथ ही मैंने दो यहाँ पे बड़े साइज़ का प्याज लिया है, उसे भी मैंने मोटा-मोटा कट कर लिया है। और यहाँ पे मैंने दो गांठ लहसुन की ली है, तो इसे हमने खोल लिया है। तो हमें इसे छीलना नहीं है, इसी तरह ले लेना है। और साथ ही मैंने यहाँ पे एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, जिसे मैंने चॉप कर लिया है। और एक हरी मिर्च, इसे भी मैंने कट कर लिया है। तो मैंने आपको बताया है फ्रेंड कि हम घर के ही मसाले से बनाने वाले हैं, बट उसका टेस्ट अलग आएगा। तो चलिए फटाफट से पहले हम मसाला तैयार करेंगे। तो मसाला तैयार करने के लिए गैस पर हम एक पैन ले लेंगे और इसमें हम एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल ले लेंगे। तो फ्रेंड मैं यहाँ पे सरसों तेल में बना रही हूँ, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन सरसों तेल में मशरूम की सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो तेल हमारा गर्म हो गया है, इसमें हम प्याज को डाल देंगे और प्याज को हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे, या तब तक जब तक कि थोड़ा सा प्याज का कलर चेंज ना हो जाए।
तो यहाँ पे प्याज का कलर चेंज हो गया है फ्रेंड, तब हम इस टाइम इसमें अदरक, हरी मिर्च और लहसुन को डाल देंगे और इसे भी हम दो मिनट तक भून लेते हैं प्याज के साथ। तो एक बार इस तरह से मशरूम की सब्ज़ी बनाकर देखिएगा फ्रेंड, ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और साथ ही इसमें एक क्रीमी सा फ्लेवर आता है। तो यहाँ पे हमारा लहसुन अदरक भी भुन गया है, तब हम इसमें टमाटर को डाल देंगे। और टमाटर हमारा जल्दी से गल जाए उसके लिए हम क्या करेंगे कि इसमें नमक डालेंगे। तो मैं यहाँ पे एक बड़ा चम्मच नमक डाल दे रही हूँ और इसे एक बार अच्छे से मिक्स करके कवर करके दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे, जिससे कि टमाटर हमारा सॉफ्ट हो जाए। तो तीन मिनट बाद हमने इसे खोल लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड कि टमाटर ने थोड़ा सा पानी छोड़ दिया है और ये थोड़ा सॉफ्ट भी हो गया है। तो इसे स्पैचुला से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो हमें टमाटर को तब तक पकाना है जब तक कि ये पूरी तरह से गल ना जाए। अगेन इसे कवर करके दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। दूसरी तरफ़ हमारा ये देखिए फ्रेंड, मशरूम भी अच्छे से बॉयल्ड हो गया है। तो इसे हम छान लेते हैं जिससे कि इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है निकल जाए। और इधर देखिए फ्रेंड, टमाटर भी हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। मसाला मतलब कि हमारा अच्छे से भुन गया है। प्याज, टमाटर और लहसुन अदरक सब अच्छे से पक गया है। तो गैस को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। और ठंडा होने के बाद इसे हम एक मिक्सर जार में डालकर इसे एकदम फाइन पीस लेंगे, जिससे कि जब हम इसकी ग्रेवी बनाएँ तो एकदम स्मूथ और एकदम क्रीमी सा फ्लेवर आए। तो यहाँ पे हमने पॉट में सारे मसाले को डाल दिया है। चलिए इसे हम पीस लेते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड, हमने मसाले को पीस लिया है और आप देख सकते हैं फ्रेंड कि हमारे मसाले का कलर कितना अच्छा आया है। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई ली है। इसमें हम एक बड़ा चम्मच तेल ले लेंगे और तेल को हम अच्छे से गर्म करेंगे, क्योंकि हम यहाँ पे सरसों तेल का यूज कर रहे हैं तो इसे अच्छे से गर्म करना ज़रूरी है। और तेल यहाँ पे हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, तब इस टाइम हम इसमें बॉईल किया हुआ मशरूम को डाल देंगे। तो इसे हमने छान लिया था और इसे हम चलाते हुए दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा मशरूम को नहीं भूनना है, बस हल्का ही भूनना है। और यहीं पे हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं, जिससे कि मशरूम में नमक का फ्लेवर अच्छे से आ जाए। हमने मसाले में नमक डाला है, ध्यान रख के डालना है फ्रेंड, बस थोड़ा ही डालेंगे। और नमक को डालकर इसे थोड़ा सा और भून लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड कि मशरूम का कलर हल्का चेंज हो गया है। तो बस हमें इतना ही भूनना है, इससे ज़्यादा नहीं, नहीं तो खाने में इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। तो इसे हम झजरे से निकाल लेंगे, जिससे कि इसका जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है सारा निकल जाए।
तो मशरूम को फ्राई करने में फ्रेंड ऑयल बिल्कुल नहीं लगता। ये देखिए फ्रेंड, हमने जितना ऑयल डाला था सारा का सारा ऑयल निकल गया है। अब क्या करेंगे कि इसी ऑयल में हम पनीर को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सारे पनीर को डाल दिया है। हमें इसे एक से दो मिनट के लिए ही भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं, बस बस हल्का सा भूनने से ये होता है कि ये पनीर टूटेगा नहीं और एकदम सॉफ्ट बना रहेगा। आप चाहें तो पनीर को बिना फ्राई किए भी डाल सकते हैं, बट यहाँ पे मैं थोड़ा सा पनीर को फ्राई करके डाल रही हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड, हमारा पनीर भी फ्राई हो गया है, तो इसे भी हम निकाल लेते हैं। अब क्या करेंगे कि इसी कढ़ाई में दो चम्मच तेल ले लेंगे और तेल के गर्म होते ही एक चम्मच खड़ा जीरा और दो तेज पत्ते और साथ ही पीसे हुए मसाले को डाल देते हैं और साथ ही इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ मैं यहाँ पे और थोड़ा सा हींग, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आप हींग नहीं खाते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब इन सबको मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट तक भून लेते हैं या तब तक जब तक कि मसाला तेल अच्छे से छोड़ ना दे। तो यहाँ पे हमारा मसाला भुना हुआ है तो इसे हमें बहुत ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है, बस तीन से चार मिनट ही भुनेंगे हम इसे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड कि मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है और ये तेल को भी सेपरेट कर दिया है, यानी कि मसाले ने तेल को छोड़ दिया है, आप देख सकते हैं साइड साइड से। तब हम इस टाइम इसमें क्या करेंगे कि पानी ऐड करेंगे। पानी को डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इस टाइम हम इसमें मटर भी डाल देते हैं। आप अगर यहाँ पे फ्रेश मटर लिए हो तो मसाले के साथ ही आप उसे एक से दो मिनट के लिए भून लें, बट यहाँ पे मैंने फ्रोजन मटर लिया है तो इसे हमें भूनने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मटर को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे एक बॉयल्ड आने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड, ग्रेवी में बॉयल्ड आने लगी है। अब इस टाइम हम इसमें फ्राई किए हुए मशरूम और पनीर को डाल देते हैं और साथ ही थोड़ी सी कसूरी मेथी, तो इसे हम क्रश करके हाथों से डाल देंगे। तो इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है सब्जी में। और एक छोटा चम्मच गरम मसाला और साथ ही मैं यहाँ पे थोड़ा सा नमक और ऐड कर दे रही हूँ, मुझे यहाँ पे नमक कम लग रहा था। और इन सबको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तब हम क्या करेंगे कि इसे कवर करके तीन से चार मिनट तक पकने देंगे या तब तक जब तक कि इसमें एक अच्छी सी बॉयल्ड ना आ जाए। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड, चार मिनट बाद हमने इसे खोल लिया है और आप देख सकते हैं फ्रेंड कि हमारी ग्रेवी का कलर कितना अच्छा आया है और सब्जी भी हमारी कितनी अच्छी दिख रही है। तो जितनी अच्छी ये दिख रही है उतनी ही खाने में भी बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड।
बहुत ही आसानी से आप इस तरह से घर पर एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल मशरूम मटर पनीर की सब्ज़ी बना सकते हैं। और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको हमारी आज की ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।